पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharatlive देख रहे हैं आप। सुबह सवेरे एक बार फिर से हम हाजिर हैं, बाबा के साथ चर्चा करेंगे। bihar में आज का दिन बेहद खास है क्योंकि आज bihar में कई तरह के बदलाव आपको देखने के लिए मिलेंगे। अब आप सोचेंगे कि बदलाव कैसा, क्या एक बार फिर से सियासत में क्या नया मोड़ लेने वाला है bihar या फिर कुछ और है। आज जहां एक तरफ एन डी ए गठबंधन की एक बड़ी बैठक बुलाई गई है सी एम आवास पर, और इस बैठक में फैसले कई तरह के नीतीश कुमार ले सकते हैं। कई महत्वपूर्ण एजेंडे हैं जिन पर एन डी ए गठबंधन में जो नेता जाएंगे वहां पर बैठने के लिए, जो मीटिंग में शामिल होंगे उनसे चर्चा करेंगे, बातचीत होगी। bihar में आपने देखा होगा कि गिरिराज सिंह की यात्रा से एक विरोधाभास जदयू के अंदर बना रहा। जदयू में नीतीश कुमार की खामोशी और उनके प्रवक्ताओं के द्वारा जो बयान लगातार लिए जा रहे थे, इन बयानों से स्पष्ट था कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार नाराज हैं। वहीं आपको ये भी बताते चले कि कल जहां एक तरफ bihar में जो राजनीतिक घटनाक्रम हुए, लालू प्रसाद यादव जो उनका एक कोर वोट बैंक था, एम वाई समीकरण, इस समीकरण को साधने के लिए शहाबुद्दीन परिवार को एक बार फिर से आर जे डी में शामिल करा लिया। उनकी शहाबुद्दीन की जो पत्नी थी हेना साहब, उनको आर जे डी में शामिल कराया, तो वहीं बेटे उनके ओसामा, उनको भी शामिल कराया। दो हज़ार चौबीस में आपको याद होगा यही हेना साहब निर्दलीय चुनाव में लड़ने जब उतरी थी तो इनके कंधे पर वो भगवा रंग का पट्टा देखकर लग रहा था कि ये शायद जनता दल यूनाइटेड नहीं तो एन डी ए गठबंधन में किसी पार्टी में जा सकती हैं, भाजपा की तरफ भी जा सकती हैं। हालांकि हुआ कुछ ऐसा नहीं। और ये भगवा और अचानक से भगवा से हरा गमछा इन्होंने अपने कंधे पर रख लिया, तो ये लालू प्रसाद यादव के पीछे इसकी कई तरह की रणनीति होती है। वहीं नीतीश कुमार के पार्टी जनता दल यूनाइटेड में कल ईशान किशन के पिता को भी शामिल कराया गया। तो ये कहीं ना कहीं बदलाव एक साथ जनता दल यूनाइटेड और राष्ट्रीय जनता दल में हो रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि नीतीश और लालू एक साथ कुछ ना कुछ प्लान जरूर बना रहे हैं, कुछ स्ट्रेटजी बना रहे हैं। तो क्या हो रहा हो रहा है, इस विषय पर चर्चा करेंगे बाबा के साथ। बाबा हमारे साथ जुड़े हैं। बाबा, नीतीश और लालू एक साथ प्लान बना रहे हैं, इसके पीछे की वजह क्या हो सकती है?
देखिए रत्नेश, आपने बड़ा ही अच्छा बात कहा कि लोकसभा चुनाव में आज से पांच महीने पहले हिना साहब भगवा लेकर के घूम रही थी, मंदिर में जाकर के शामिल हो रही थी, आरती में शामिल हो रही थी, अचानक से उन्होंने हरा गमछा क्यों पहन लिया?
जी।
हम इस बात को बताएंगे, आ, हम यहीं इस नोट को छोड़ के आगे की बात बता रहे हैं कि आपने जितनी भी बातें कही है कि दोनों की स्ट्रेटजी एक जैसी है, क्या दोनों मिलकर के कोई प्लानिंग बना रहे हैं, तो एक बात तो आप समझिए, देखिए हम ऐसा नहीं है कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के स्ट्रेटजी का हिस्सा है या हमसे कह करके लालू प्रसाद और नीतीश कुमार कोई स्ट्रेटजी बनाते हैं, लेकिन हम पत्रकार बॉडी लैंग्वेज और उनके चार दशक के राजनीति को लेकर के हम जो आकलन करते आए हैं उस आकलन में बहुत हद तक हम सफल होते आए हैं और यही कारण है कि हम उन चीजों को जोड़ करके, कड़ियों को जोड़ करके एक जो होने वाली बातें हैं उसके विषय में अंदाजा लगाते हैं।
जी जी। जी।
जो वर्तमान परिस्थिति बनी है वो कहानी कुछ और कह रही है और खास करके मीसा भारती का जो बयान था वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि मीसा भारती ने साफ तौर पे कहा है कि नीतीश कुमार जब दो बार पलटी मार सकते हैं तो तीसरी बार की गारंटी कौन लेगा। इस बात का मतलब आप समझ सकते हैं ना कि ये कितना महत्वपूर्ण बात है और इस बात के पीछे कोई ना कोई कहानी जरूर है।
जी।
इस कहानी का दूसरा पहलू है कि आपने देखा होगा कि तेजस्वी यादव जब विदेश जा रहे थे, आज से एक महीना पहले की मैं बात कर रहा हूं, तो तेजस्वी यादव नीतीश कुमार पर जबरदस्त हमलावर थे, लेकिन विदेश से लौटने के बाद और लालू प्रसाद जब दिल्ली प्रवास करके लौटे हैं तब से एक तरफ नीतीश कुमार की बोलती बंद है, यानी बोलती बंद का मतलब कि वो चुप्पी साधे हुए हैं, तो दूसरी तरफ लालू प्रसाद एक्शन में नजर आ रहे हैं और तेजस्वी यादव ने फिर से नीतीश कुमार पर हमला बंद कर दिया है।
जी जी जी।
ये इस कड़ियों को अगर आप जोड़ते हैं तो बहुत कुछ कहानी नजर आती है। अब तत्काल की बात समझ लीजिए, कल ही की बात, चौबीस घंटा पहले क्या हुआ और हम कल जो खबर कर रहे थे कि चौबीस घंटे के अंदर क्या होगा, इन दोनों खबरों को आप ऐसे मिला सकते हैं कि चौबीस घंटा पहले दोनों एक साथ एक ऐसी स्ट्रेटजी पर काम करते हैं जो bihar की राजनीति में आने वाले चुनाव को प्रभावित करेगी।
हम्म हम्म हम्म।
पहला जो हिना साहब वाला बात आपने कहा अपने पुत्र के साथ वो फिर से वापसी कर देती हैं राजद में, जबकि तलखियां कितनी थी इससे आप इनकार नहीं कर सकते हैं
जी, जी।
इसके अलावे दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि एक तरफ ये है और दूसरी तरफ संजय झा और ललन सिंह, इन दोनों के बयान भी आप नोट कीजिए। संजय झा जो कि कहा जाता है कि वो भारत प्रो भाजपा है, भाजपा के तरफ उनका झुकाव ज्यादा रहता है और दोबारा जो नीतीश कुमार लोकसभा चुनाव से ठीक पहले वापसी किए उसमें संजय झा की भूमिका बहुत बड़ी थी। इसके साथ साथ ललन सिंह की भी उसमें भूमिका रही।
जी।
ललन सिंह ने पत्रकारों के सवाल के जवाब में कहा कि जिस तरह से पाखंड की राजनीति लालू प्रसाद करते हैं, भ्रष्टाचार में सजा उनको हुई है और वो क्या स्ट्रेटजी बनाएंगे।
इस पर सीधे तौर पे तेजस्वी यादव का बयान आया कि हम उनकी बातों को नोटिस नहीं करते हैं।
हाँ। हाँ।
यानी कि यहां भी एक पेंच पेंच है, वो पेंच भी हम आपको, आप याद रखिएगा, इसको, इस पेंच को भी हम अंत में सुलझाएंगे कि इसके पीछे ललन सिंह और तेजस्वी यादव के इस बयान के पीछे पेंच क्या है।
हाँ। हाँ।
सबसे बड़ी बात यह है कि कहा जाता है नीतीश कुमार के बारे में कि नीतीश कुमार कैलकुलेट करके कागज पे लिख के कोई फैसला नहीं करते हैं, या उनके फैसलों के बारे में आप पूर्वानुमान नहीं लगा सकते हैं।
हाँ। हाँ। जी।
बहुत सारे राजनीतिज्ञ हैं जिनका पूर्वानुमान आप लगा सकते हैं, लेकिन नीतीश कुमार का पूर्वानुमान आप नहीं लगा सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
तो एक तो ये हो गई। दूसरी तरफ जो मैं बात कर रहा था कि शहाबुद्दीन परिवार तो ज्वाइन किया ही, इसके साथ साथ जनता दल यूनाइटेड में भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को यह बताने के लिए कि हम राष्ट्रीय जनता दल को टक्कर दे सकते हैं, प्रणव पांडे की ज्वाइनिंग होती है, जो ईशान किशन के पिता हैं।
हाँ। हाँ। हुँ। हुँ।
इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं।
हाँ।
आपने देखा होगा कि इसके कारण क्या है। तो भूमिहार समाज को अपने पक्ष में लाने की बात चल रही है।
हाँ। जी।
हालांकि ऑलरेडी पहले से भूमिहार समाज के बड़े नेता कहे जाने वाले ललन सिंह उनके साथ हैं, लेकिन उसके बावजूद भी प्रणव पांडे को ज्वाइन कराया जाता है और ज्वाइनिंग भी बड़ी भव्य तरह से होती होती है।
हाँ। हाँ।
आपने तो कल बात भी उनसे किया था।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इन सारी बातों के साथ साथ जो वर्तमान परिस्थितियां बनी हैं उसमें बहुत सारी बातें कही जा रही हैं।
हुँ। हुँ।
कहा तो ये भी जा रहा है कि आज जो नीतीश कुमार मीटिंग करने वाले हैं, इस मीटिंग में नीतीश कुमार एन डी ए के घटक दलों के पक्ष जानेंगे, जो कुछ भी हो रहा है, जिस तरह के बयान आ रहे हैं और जिस तरह से खास करके नीतीश कुमार के दिल के करीब रहने वाला दो मुद्दा, एक मुद्दा शराबबंदी वाला और दूसरा मुद्दा बिजली वाला, स्मार्ट मीटर वाला, ये दो मुद्दे केंद्र और bihar दोनों सरकार के लिए बहुत बड़े हैं।
हाँ। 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 जी। जी। हुँ। जी।
उस उसी विभाग में आपने देखा होगा कि शराबबंदी को लेकर के नीतीश कुमार की किरकिरी जमकर हो रही है।
हुँ।
अवैध शराब, काले बाजार, इन सब पर नीतीश कुमार पूरी तरह से घिरे हुए हैं।
हाँ।
तो वहीं स्मार्ट मीटर को लेकर के भी अब नीतीश कुमार पूरी तरह से घिर गए हैं और इसी विभाग के जो पूर्व अधिकारी रहे हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है और उनसे पूछताछ हो रही है।
हाँ। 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 हुँ।
और इसके बाद नीतीश कुमार का वो मीटिंग बुलाना जिसमें एन डी ए के घटक दल, खास करके भारतीय जनता पार्टी, एन डी ए घटक दल में आप जानते हैं कौन कौन लोग हैं, चिराग पासवान को इन सब बातों से कोई लेना देना है नहीं, संभावना तो यही व्यक्त की जा रही है कि वो खुद शामिल भी नहीं होंगे इसमें।
जी, जी, जी। हुँ। हुँ।
दूसरी तरफ जीतन राम मांझी, एक और हमारे यहाँ भोजपुरी में कहावत होता है, कहावत कहा जाता है कि गैला घर के लेखा कौन बा, जो मिल गया है वो मिल गया है, अब उससे ज्यादा ना उनको मीटिंग में शामिल होने चिल्लाते रह गए नीतीश कुमार से कोऑर्डिनेशन कमेटी bihar में बनाने के लिए, कहां बना कोऑर्डिनेशन कमेटी?
हुँ। <chuckles> हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं बना।
तो आज जो नीतीश कुमार ने बुलाया है, ओवरलैप किया है नीतीश कुमार ने, और ओवरलैप करके जो कोऑर्डिनेशन कमेटी एन डी ए में अब तक नहीं बन पाई है, जिसकी मांग कर रहे थे जीतन राम मांझी, आज नीतीश कुमार उस मीटिंग को करके ये दर्शाना चाहते हैं कि वो बड़े भाई हैं।
जी।
वो चेक भी करना चाहते हैं कि वो बड़े भाई के रूप में स्वीकार्य हैं या नहीं है।
हुँ। हाँ, हाँ।
मीटिंग बुलाया है, कौन कौन आते हैं कौन कौन नहीं आते हैं, ये भी महत्वपूर्ण होगा। और मीटिंग में नीतीश कुमार जिस तरह के बयान हो रहे हैं एन डी ए घटक दलों के द्वारा, उनको लेकर के भी एक स्ट्रेटजी के तहत आने वाले चुनाव की बात करेंगे।
हुँ।
संजय झा ने उस पर इशारा किया है कि हम अभी तो जो चुनाव है उसको लड़ ही रहे हैं, हम दो हज़ार चौबीस के चुनाव की तरह एकजुट होकर के और दो हज़ार पच्चीस में भी लड़ना चाहते हैं।
हुँ। हुँ।
लेकिन क्या नीतीश कुमार लड़ना चाहते हैं, ये सवाल उठता है।
हाँ जी।
क्या नीतीश कुमार का जो ताप है, कोप है, उस कोप और ताप में एन डी ए के बाकी घटक दल चलना चाहेंगे?
हुँ। हुँ।
ये सभी बातें आज के मीटिंग में तय होंगी।
हुँ।
लेकिन इन सबसे इतर आप याद कीजिए कि भाई वीरेंद्र ने क्या क्या बयान दिया था।
जी।
भाई वीरेंद्र ने कहा था कि हमसे संपर्क में हैं, हम लगातार उनसे बात कर रहे हैं और नीतीश कुमार सेकुलर मिजाज के नेता हैं।
हुँ।
ये बात तब उन्होंने कही थी जब गिरिराज सिंह के यात्रा की कोई चर्चा नहीं थी रत्नेश।
हुँ। हुँ।
तब भाई वीरेंद्र ने कहा था कि नीतीश कुमार सेकुलर मिजाज के नेता हैं और सेकुलरिज्म से कोई समझौता नहीं कर सकते हैं।
हुँ।
उसके बाद गिरिराज सिंह की घटना और उस घटना पर नीतीश कुमार की टीम की नाराजगी साफ साफ दिख रही है।
हुँ।
इसके बाद आरक्षण वाला मुद्दा, जिस मुद्दे पर केंद्र सरकार में रहते हुए, सरकार का हिस्सा रहते हुए नीतीश कुमार हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, कुछ भी नहीं हो पा रहा है।
हुँ। हाँ। हुँ।
जो आरक्षण का सीमा बढ़ाना चाहते थे, bihar में दो हज़ार पच्चीस के चुनाव में उसका लाभ लेना चाहते थे, वो तो उनको मिला नहीं।
हाँ। नहीं मिला, बिल्कुल।
इसके अलावे जातीय जनगणना की बात कर रहे थे, सीधे तौर पे नरेंद्र मोदी ने जातीय जनगणना से इनकार कर दिया।
हुँ। हुँ।
अब जातीय गणना होगी या जनगणना होगी तो वो दो हज़ार पच्चीस के चुनाव के बाद होगी, क्योंकि अट्ठाईस में परिसीमन होना है, उससे पहले जनगणना कराने की बात कही जा रही है।
हुँ। हाँ, ब बी जे पी अभी तैयार भी नहीं है जनगणना कराने की, जो परिसीमन की बात है, इस परिसीमन के बाद ही सब कुछ तय हो पाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, तो इन सब चीजों के लिए पहले से स्ट्रेटजी बनानी होगी और ये होना दो हज़ार अट्ठाईस में है। तो भारतीय जनता पार्टी bihar में जिस तरह की स्ट्रेटजी अपना रही है, और आपने देखा होगा कि नीतीश की बेचैनी बढ़ने और मीटिंग बुलाने का सबसे बड़ा कारण जो है वो तीन मुद्दों पे है।
हाँ। हुँ।
पहला, एन डी ए में कोऑर्डिनेशन की कमी नजर आ रही है, जिसको जो मन में आ रहा है वो बयान दे दे रहे हैं, और खास करके नीतीश कुमार के जो दिल के सबसे करीब है, सात निश्चय योजना हो, शराबबंदी हो या फिर स्मार्ट मीटर वाली बात हो, इन सब पर वो घिरते हुए नजर आ रहे हैं और उनको बचाने वाला कोई दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है।
हाँ जी। हुँ, जी। हुँ। हुँ।
इसके साथ साथ जिस तरह से गिरिराज सिंह वाला एपिसोड सामने आया है, उसको लेकर के भी भाई वीरेंद्र ने पहले से ही कह दिया था कि समाज को बांटने वाली लोगों के साथ बहुत लंबे समय तक नीतीश कुमार नहीं रहेंगे।
हुँ। हुँ। जी।
वहीं मीसा भारती आज के डेट में बहुत ज्यादा एक्टिव हैं, वो इस बात को कह रही हैं कि पलटी मारने के को लेकर के कौन गारंटी देगा।
हुँ। हुँ।
गिरिराज सिंह की यात्रा के बाद नीतीश की नाराजगी, ये एक बड़ा फैक्टर है जो कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के स्ट्रेटजी एक बराबर है।
हुँ। हुँ।
एक तरफ जहां सवर्णों में कुछ खास वर्ग के जो पहले से भी नीतीश कुमार के साथ रहे हैं, जैसे भूमिहारों की बात करें तो वो साथ रहे हैं, <clears throat> उस समाज को अपने तरफ जोड़ने की बात चल रही है।
हुँ।
इसके अलावे नीतीश कुमार को यह पता है कि प्रशांत फैक्टर किस तरह से काम कर रहा है और उसके बाद से आर सी पी फैक्टर भी कहीं ना कहीं ये भारतीय जनता पार्टी की उपज हो सकती है।
हुँ। हुँ। हुँ।
मैंने आपको आपके साथ खबर करते हुए ये बात कही थी कि आर सी पी सिंह को जिस तरह से दो हज़ार चौबीस में यूज करना चाहिए था भारतीय जनता पार्टी को, और यूज करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने उनको बुलाया था, वो तो हो नहीं पाया, क्योंकि आर सी पी सिंह जब नीतीश कुमार एन डी ए में आ गए तो उनकी उपयोगिता समाप्त हो गई।
हुँ।
जैसे आप समझिएगा कि आप मोटरसाइकिल से चलते हैं और आपके पास कार आ गया तो आप क्या कीजिएगा?
हुँ। हुँ, जी। जी।
आप तो कार से सवारी कीजिएगा, क्योंकि पूरी फैमिली उसमें गर्मी और बरसात दोनों समय में सुरक्षित सफर कर सकते हैं।
जी। जी।
तो आर सी पी सिंह वो मोटरसाइकिल थे जिसका यूज करके कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी डैमेज करना चाहती थी, गंतव्य तक पहुंचना चाहती थी।
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ। हाँ जी।
लेकिन नीतीश के आने के बाद उनकी उपयोगिता खत्म हो गई और नीतीश कुमार ऑटोमेटिकली एक उपयोगी व्यक्ति थे जिसका यूज भी उसने किया।
हुँ। हुँ।
इसके अलावा नीतीश कुमार पर हमले की जो बात हमने की, सबसे बड़ी बात कि पिछले एक सप्ताह के भीतर जो अचानक से परिवर्तन हुआ है कि आपको याद होगा कल ही हम लोग गए थे, सम्राट चौधरी ने एक आयोजन किया था, उस आयोजन में हम लोग गए थे, काफी भीड़ थी, लगभग हमको लगता है कि कोई भी ऐसा मीडिया चैनल नहीं था और मीडिया घराना नहीं था जो नहीं पहुंचा था, सभी लोग पहुंचे थे और जो वरिष्ठ नेता हैं bihar के वो भी लगभग पहुंचे ही थे।
हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी, जी। जी, जी, जी। जी, जी। जी, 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 जी।
तो इन सभी बातों को लेकर के ये पूरी तरह विशुद्ध भारतीय जनता पार्टी की पार्टी थी, याद रखिएगा, इसमें कोई बाहरी लोग शामिल नहीं थे, न किसी अन्य दल के लोग थे।
हुँ। जी। जी।
इसमें टोटल या तो भारतीय जनता पार्टी के लोग थे या फिर पत्रकारों को बुलाया गया था।
बिल्कुल, बिल्कुल।
इसके साथ साथ मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि हम भी जब गए थे तो काफी सजा धजा हुआ वो आवास नजर आ रहा था, रास्ते बदल गए थे, पहले लोग उधर पीछे पीछे के रास्ते जाते थे, इस बार आगे के रास्ते जाते हैं।
हुँ। हाँ जी।
अब कौन पीछे का रास्ता था कौन आगे का रास्ता था ये भी कहना मुश्किल है।
हुँ। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन इस मकान में उनके शिफ्ट होने से पहले जो विवाद हुआ था कि वो ए सी कबाड़ के ले गए हैं, हाइड्रोलिक जो बेड था उसको लेकर के चले गए हैं, टोटी टोटी कबाड़ लिया है, टोटी तोड़ दिया है, ये सभी बातें चल रही थी, जिसका पूरी तरह से जनता दल यूनाइटेड खेमे के मंत्री हैं भवन निर्माण जयंत राज, उन्होंने साफ इनकार किया है कि ऐसी कोई बात नहीं है, यानी कि तेजस्वी यादव को क्लीन चिट दिया है।
हम्म। हाँ। हाँ। जी। हम्म। हम्म, अब बचा लिया गया है।
इसके मायने क्या निकाले जाए, ये सभी बातें कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि गच्चा हो सकता है कि आने वाले समय में पड़े, और गच्चा किसको किसको दे, दे मिलेगा ये भी बड़ा दिलचस्प बात होगी।
जी।
सबसे बड़ी बात कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद की राजनीतिक स्टाइल लगभग एक समान है, दोनों जे पी आंदोलन के उपज हैं और दोनों जानते हैं किस तरह से समाजवाद और सत्ता में बैठी सरकार को घेरा जाता है, क्योंकि एक लंबे समय से कांग्रेस राज कर रही थी और उस सरकार को जमीन पर ला के पटक दिया था जे पी आंदोलन ने।
हम्म। हम्म।
एक बार फिर से दस साल पुरानी नरेंद्र मोदी की सरकार को लेकर के स्ट्रेटजी अगर दोनों एक साथ बना रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं घातक होगी और नरेंद्र मोदी को, भारतीय जनता पार्टी को गच्चा लग सकता है, क्योंकि देश भर में एक नेक्सस बनाने की कोशिश की जा रही है कि भाजपा विरुद्ध गैर भाजपाई दल, और अगर इसमें सफल होते हैं और स्ट्रेटजी कहीं वही है तो आप समझ सकते हैं, क्योंकि खबरें तो ये भी आ रही है कि नीतीश कुमार से अलग उनके बारह में से दस विधायक नहीं हो सकते हैं।
हम्म।
एक दो की बात अगर कहें तो वो इधर उधर होने की सोच सकते हैं, वो भी तब जबकि उनको लाभ नजर आएगा, लेकिन ऐसा कुछ दूर दूर तक होता हुआ नजर नहीं आ रहा है।
हम्म।
यानी कि आप सीधी तौर पे समझिए कि नीतीश कुमार और तेजस्वी लालू प्रसाद दोनों की स्ट्रेटजी एक रास्ते पे चल रही है, एक पटरी पे चल रही है, गंतव्य तक वही ट्रेन जा सकती है जो दोनों पटरी पर अपना जो पहिया है वो रख के चलती है।
हम्म।
आपके सपनों को हमने सजाया है, ई होम्स पैनोरमा को हमने बनाया है।
जी जी जी। तो देखिए दर्शकों, बात ये है कि आज की मीटिंग और कल की जो राजनीतिक घटना घटी है, इस पर क्या कुछ जानकारी निकल के सामने आई, बाबा ने बताया आप सभी
ई होम्स मेरा एक सपना था जिस पे मैं पिछले चार साल से काम कर रहा था
हमने जो बनाया है वो सबने है माना।
दर्शकों को। फिलहाल के लिए इतना ही। रहिए bharatlive पर, आपको खबरें लगातार मिलेंगी।
ई होम्स पैनोरमा में हो आपका भी आशियाना।
धन्यवाद।
और फाइनली हमने दो हज़ार इक्कीस में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि पूर्णिया जैसे शहर में bihar के, एक तो bihar की बात,
आपके सपनों को हमने सजाया है, ई होम्स पैनोरमा को हमने बनाया है।
ई होम्स मेरा एक सपना था जिस पे मैं पिछले चार साल से काम कर रहा था
हमने जो बनाया है वो सबने है माना। ई होम्स पैनोरमा में हो आपका भी आशियाना।
और फाइनली हमने दो हज़ार इक्कीस में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि पूर्णिया जैसे शहर में bihar के, एक तो bihar की बात करें, उसमें भी पूर्णिया जैसे छोटे जगह में इस तरह का लाइफस्टाइल देना, ये सुन के हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है।
ई होम्स में हमने कुछ और भी किया है, जैसे हम जिस जगह में रह रहे हैं हमारे फैमिली सिक्योर हो, उनको सिक्योरिटी का ध्यान में रखा है।
आपकी सुविधा और सुरक्षा आपके लिए खास है। ये आपका विश्वास है।
इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सेवन लेयर सिक्योरिटी का हमने इस्तेमाल किया है। लश ग्रीन कैंपस को बनाया है। यदि हमारा बाउंड्री वाल है तो वो वर्टिकल गार्डन है। ये जितनी भी फैसिलिटी होता है एक इंटरनेशनल टाउनशिप में ई होम्स है, ये हम लोग विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। जो भी हमारे मित्र दोस्त या जो भी हमारे बाहर के बाहर आते हैं तो हम लोगों को बहुत अच्छा सुनने को मिलता है और बहुत अच्छा क्रेडिट मिल रहा है। वो सारा हमने सिर्फ एक बिल्डिंग नहीं बनाया, हमने एक बहुत अच्छा लाइफस्टाइल दिया ई होम्स में। और मेरा एक सपना था जिसको मैं आज फुलफिल होते हुए देख पा रहा हूँ।
ये आपका आवास है। ई होम्स पैनोरमा में अब आपका निवास है। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
Panorama group, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।